दोस्तों, दुनिया रहसियों से भरी पड़ी है जो आज भी कई राज हैं। जमीन पर या समुद्र में आए दिन वैग्यानिक ऐसी चीजों की खोज करते हैं जो लोगों को हैरत में डाल देती हैं। वैग्यानिकों ने आब एक ऐसी खोज की है जिसको देखने के बाद वेहरान हैं। अंटाक्टिका की बरफीली सतह के नीचे छिपी दुनिय मिली है जो हैरान करने वाली है। वैग्यानिकों ने यहां एक ऐसा एको सिस्टम पारिस्तिती की तंत्र खोजा है। ऐसा सिस्टम आज तक कभी नहीं मिला था। वैग्यानिकों ने बरफीली सतह के नीचे एक भूमिगत नदी खोजा है जिसमें एक अंधेरी गोफाक नजर आई है। इसमें जीनगे की तरह दिखने वाले छोटे-छोटे जीव रहते हैं। इस नई खोज से वैग्यानिकों में उत्साह है। वैग्यानिकों में ये रहस्यमई स्थान अंटाक्टिक प्रायद्वीब के पूर्वी तक से जुड़े लासन आईस शेल्फ के नीचे खोजा है। दुनिया का सबसे बड़ा हिमखंड लासन आईस शेल्फ साल 2021 में तूट कर बना था। रिसच टीम ने गर्म पानी के माध्यम से 500 मीटर तक बर्फ की सतह पर ड्रिल किया। इस दौरान पाइप के साथ कैमरे को लगाया गया था। बर्फ को तोड़ कर कैमरा जब अंदर गया तो वैग्यानिक हैरान रह गये। उन्होंने नीचे सेकडों की संख्या में जलियत जीव देखे। वैग्यानिकों को शुरुआत में धुंधला दिखाए दे रहा था तो उनको लगा की कैमरा खराब हो गया। लेकिन वैज्यानिकों ने बाद में ध्यान से देखा तो पता चला कि कैमरे के चारों तरफ जीनगे हैं। इस खोज से वैज्यानिक पूरी तरह हैरान है क्योंकि उनको कोई उम्मीद नहीं थी बर्फ के नीचे कोई जीवन मिलेगा। भौतिक समुद्र विज्यानी क्रेग स्टीवन्स का कहना है कि जानवर हमारे कैमरे की तरफ तैर रहे थे। इससे साफ है कि इतनी गहराई बेहद महतपूर्णी एकोसिस्टम है। काफी लंबे समय से विशेशग्य मानते हैं कि अंटाक्टिका के नीचे नदियों और जीलों का नेटवक है। हाला कि अभी तक इस पर खास रिसर्च नहीं किया जा सका है। वैग्यानिकों के लिए बरफीली सतह के नीचे नदी में जीवन मिलना एक बेहद महतवपूर्ण खोज है। Glaciologist और इस शोद के मुख्य शोद करता हीू होर्गन का कहना है कि इस नदी का निरीक्षन करना एक चिपी दुनिया को खोजने की तरह आसास होता है।